आपको voter id card में कोई भी करेक्शन करने के लिए आपको गूगल प्ले स्टोर से आकर के इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इसका लिंक हम आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। इसको डाउनलोड करने के बाद आप इसको ओपन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने इस तरह का स्क्रीन आ जाएगा। अब देखिए इसमें कोई भी अपडेट करने के लिए सबसे पहले आपको इसमें अकाउंट क्रिएट करना होगा। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले न्यू यूजर का जो बटन है आपको सिंपली न्यू यूजर पे क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए आपके मोबाइल नंबर मांगा जा रहा था, अपना मोबाइल नंबर फिल करके सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आपने जो फिल किया है मोबाइल नंबर आ जाएगा। अब यहाँ से आपका फर्स्ट नेम यहाँ फिल करना है, लास्ट नेम यहाँ फिल करना है जैसा आपके आधार कार्ड पे हो, और यहाँ पे आपको एक पासवर्ड बना लेना है। इसके बाद आपके नंबर पे जो ओटीपी आई है उस ओटीपी को आप यहाँ पे इस वाले ऑप्शन में फिल करेंगे एंड सबमिट पे क्लिक कर देंगे। आप जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा यूजर क्रिएटेड सक्सेसफुली का। आप देखिए आपका इसमें अकाउंट क्रिएट हो चुका है, आपको बस ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपका अकाउंट क्रिएट हो जाने के बाद इसमें लॉगिन करना होगा। देखिए आपके सामने इस तरह का स्क्रीन आएगा। तो आपने जो मोबाइल नंबर डाला तो उस मोबाइल नंबर के यहाँ फिल करेंगे और आपने जो पासवर्ड बनाया था उस पासवर्ड के यहाँ पे आप फिल करके नीचे सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा। फ्रेंड आप जैसे सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे आपने जो नंबर डाला इस नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। आप उस ओटीपी को इसमें फिल करेंगे एंड लॉगिन नाउ पे क्लिक करेंगे। आप जैसे लॉगिन नाउ पे क्लिक करेंगे आप इसमें जो है लॉगिन हो जाएंगे। अब देखिए आपको किसी भी सर्विस को यूज़ करने के लिए यहाँ पे देखिए सभी ऑप्शन हमें दिए रहेंगे। अब देखिए यहाँ पे वोटर रजिस्ट्रेशन का बटन मिलेगा, आप वोटर सर्विस को यहाँ पे हर एक सर्विस को देख सकते हैं। बाकी अगर आपको अपना voter id card download करना था आप यहाँ से डाउनलोड ईपिक कार्ड पे क्लिक करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी लेटेस्ट अपडेट आप यहाँ से ले सकते हैं। इस एप्लीकेशन में आपको वोटर से रिलेटेड सभी सर्विसेज मिल जाती हैं जिनको आप आसानी से यूज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपने voter id card में करेक्शन करेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे वोटर सर्विस जो है आपको सिंपली वोटर सर्विस पे क्लिक करना है। आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे देखिए आप यहाँ से नया voter id card बना सकते हैं, यहाँ से अपने voter id card को डिलीट करवा सकते हैं और यहाँ से देखिए नीचे फॉर्म एट दिया गया है। अब यहाँ से करेक्शन ऑफ इंटायर में आप यहाँ से कोई सी भी करेक्शन जो अपने voter id card में आसानी से कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, करेक्शन ऑफ इंटायर सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा। अब आपको यहाँ पे लेट्स स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा। इसमें पूछा जाएगा कि आपके पास voter id card का नंबर है या नहीं है, क्योंकि हम करेक्शन कर रहे हैं तो हमारे पास voter id card का नंबर होना चाहिए। अगर आपके पास voter id card का नंबर है तो आप यहाँ से यस वाला ऑप्शन ये सेलेक्टेड रहेगा और आपको यहाँ पे नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। आप जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे अब यहाँ पे पूछा जा रहा है आपका जो voter id card का नंबर है, आप यहाँ पे अपना voter id card का नंबर डालिए। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना स्टेट सिलेक्ट करना होगा, आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं। तो हमारा उत्तर प्रदेश है और यहाँ पे हम voter id card का नंबर डाल के फेच डिटेल पे क्लिक करेंगे। आप फ्रेंड इस पर जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा, we have found this record for your enter voter ID card number. तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आप नीचे प्रोसीड का बटन दिखाई दे रहा है, आपको सिंपली प्रोसीड बटन पर क्लिक कर देना है। आप फ्रेंड इस पर जैसे क्लिक करेंगे, देखिए आपके voter id card नंबर से आपकी सारी डिटेल यहाँ पे फेच होकर के आ जाएगी। अब देखिए आपको क्या करना है, कोई भी अपडेट करने के लिए आपको नीचे देखेंगे फिर से नेक्स्ट का बटन है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड देखिए आपके सामने इस तरह के ऑप्शन आएगा, यानी कि आपके voter id card नंबर से आपका यहाँ पे देखिए नाम आ जाएगा। आपका नाम जो है इंग्लिश में आएगा यहाँ पे और यहाँ पे हिंदी में आ जाएगा। इसी तरह से आप इसको स्क्रॉल करेंगे, आपका अगर कोई सरनेम होगा तो आपका यहाँ पे सरनेम इंग्लिश में आ जाएगा, सरनेम हिंदी में आ जाएगा। और आपके जो रिलेटिव होंगे, यानी कि अगर आपके voter id card पे पति का नाम है तो पति का नाम यहाँ पे हिंदी में इंग्लिश में आ जाएगा, अगर फादर का नाम है तो फादर का नाम आ जाएगा। इसी तरह से आपको देखिए आधार के डिटेल को यहाँ पे फिल करना होगा, तो आप यहाँ पे अपनी आधार नंबर को फिल करेंगे। इसके बाद आप फिर से नीचे आएंगे फ्रेंड, आपको देखिए यहाँ पे मोबाइल नंबर, अगर आपका मोबाइल नंबर देना चाहते हैं आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर इसमें फिल करेंगे। अगर आप किसी फैमिली मेम्बर का मोबाइल नंबर देना चाहते हैं तो आप उसको नीचे वाले बॉक्स में फिल करेंगे। इसी तरह से अगर ईमेल आईडी आप देना चाहते हैं तो आप ईमेल आईडी भी जो है यहाँ पे, अगर आपकी ईमेल आईडी है फ्रेंड तो आप उसको जो है इसमें फिल करेंगे। अगर आपके फैमिली मेम्बर में किसी की ईमेल आईडी है तो आप उसको यहाँ पे इसमें फिल करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट वाली बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा, आप यहाँ पे देखेंगे आपको सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, यानी कि correction of entire in existing electoral roll. आपको सिंपली इसको सेलेक्ट कर लेना है। आप इसको सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। आप जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, अब इसमें पूछा जा रहा है आप क्या चेंज करना चाहते हैं। इसमें कि फ्रेंड आप देखिए, अगर आपको नाम चेंज करना तो आप यहाँ से नाम वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका डेट ऑफ बर्थ भी चेंज करना तो आप यहाँ से डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ से देखिए अगर आपको रिलेशन टाइप, यानी कि अगर फादर का नेम है तो आपको हस्बैंड नेम चाहिए तो आप उसको भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ फ्रेंड देखिए अपना नाम चेंज करेंगे, डेट ऑफ बर्थ चेंज करेंगे और यहाँ पे एड्रेस चेंज करेंगे और मोबाइल नंबर चेंज करेंगे। अब देखिए ये सब मैंने सेलेक्ट कर लिया, आप फोटो को भी सेलेक्ट कर लेंगे। अब देखिए एक साथ हमने पाँच को सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद आपको फिर क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आपका जो भी इसमें करेक्शन करना आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे। तो हम यहाँ से इसको नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। और देखिए फ्रेंड इसमें बताया जा रहा है कि अभी हम चार ही जो है एक साथ में चार डिटेल अपनी करेक्शन कर सकते हैं, तो हमें इसमें से कोई एक अनचेक करना होगा। तो हमें अब देखिए फोटो वाला ऑप्शन अपना अनचेक करेंगे, इसके बाद फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब देखिए आप जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, अब आपके सामने देखिए फॉर्म ओपन हो गया है। अब आपको इसको फिल करना होगा। अब देखिए हमने नाम अपना सेलेक्ट किया था चेंज करने के लिए, तो हम यहाँ पे अपना पूरा नाम डालेंगे। तो नाम में हम फ्रेंड देखिए अपना इंग्लिश में नाम यहाँ पे डालेंगे जैसा हमारे आधार कार्ड पे है। इसके बाद हिंदी में अगर आपका ऑटोमेटिक आ जाए तब तो ठीक, अगर हिंदी में ऑटोमेटिक नहीं आता तो आप उसको जो यहाँ पे फिल करना होगा हिंदी में।
और इसके बाद आप नीचे आएंगे। अब देखिए आपका जो सर नेम होगा, सर नेम आप यहाँ पे इंग्लिश में फिल करेंगे और आपका यहाँ पे हिंदी में आ जाएगा। अगर हिंदी में नहीं आया तो आपको यहाँ पे उसको हिंदी में भी फिल कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड देखिए आपको यहाँ पे अपना जो नाम आप चेंज करेंगे उसके लिए आपको एक डॉक्यूमेंट देना होगा। तो डॉक्यूमेंट देने के लिए आप यहाँ पे देखिए प्रूफ ऑफ चेंज नेम, मतलब नेम चेंज करने के लिए आप कौन सा डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं आपको उसको अपलोड करना होगा। तो उसके लिए आप यहाँ पे इस वाले बटन पर क्लिक करेंगे या फिर अपलोड के बटन पर क्लिक करेंगे। अब देखिए आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आ गया। इसके बाद देखिए आप यहाँ से कैमरे से कैप्चर कर सकते हैं या फिर अगर आपके गैलरी में है आप उसको वहीं से अपलोड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे गैलरी पे क्लिक करेंगे और जहाँ कहीं भी हम उसको रखेंगे फ्रेंड उसको हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अब देखिए मैंने सेलेक्ट कर लिया। आप इसको अगर चाहें तो उसको इधर से क्रॉप भी कर सकते हैं, आपका अगर क्लियर ना शो करे तब। क्रॉप करने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर प्लस का बटन, आप सिंपली इस राइट बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है ये फाइल अपलोड हो जाएगी। इसके बाद आपको देखिए अब मैंने एड्रेस सेलेक्ट किया था तब हमें एड्रेस को फुल इसमें फिल करना होगा। देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ पे हमें पूरा अपना एड्रेस फिल करना होगा। तो आपका जो एड्रेस होगा आप हर कॉलम में जो अपना एड्रेस आधार के डिटेल से फिल कर लेंगे। आपका विलेज यहाँ पे आप फिल करेंगे, विलेज आपका इंग्लिश में फिल करेंगे तो हिंदी में आ जाएगा। पोस्ट ऑफिस डालेंगे और यहाँ पर आप पिन कोड डाल देंगे। इसके बाद आपका तहसील आएगा, डिस्ट्रिक्ट आएगा और देखिए यहाँ पे सेलेक्ट एड्रेस प्रूफ, अब एड्रेस प्रूफ में आप कौन सा प्रूफ देना चाहते हैं उसके लिए आप यहाँ पे इस एरो पे क्लिक करेंगे, आपके सामने कई डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट इसमें आ जाएंगे। तो हम यहाँ पे इसको आधार कार्ड सिलेक्ट करेंगे और जैसे हमने ऊपर आधार कार्ड को अपलोड किया उसी तरह से हम यहाँ फिर से अपलोड पे क्लिक करेंगे, गैलरी में जाएंगे और आधार कार्ड को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे राइट के सिंबल पे क्लिक करेंगे तो हमारा इसमें आधार कार्ड अपलोड हो जाएगा। देखिए हमने नाम और एड्रेस को इसमें कर दिया। अब डेट ऑफ बर्थ को हमें फिल करना था, आप यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे और कैलेंडर से अपनी जो है डेट ऑफ बर्थ को आप सेलेक्ट करेंगे, आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ होगी। यहाँ से अपना मंथ आप सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से अपना जो है डेट सेलेक्ट करके अपने डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ में आप कौन सा डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से भी हम जो है आधार कार्ड को ही सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद फिर से अपलोड पे क्लिक करेंगे, गैलरी में जाएंगे, आधार कार्ड हम सिलेक्ट करेंगे, सिंबल पे क्लिक करेंगे, देखिए हमारा आधार कार्ड इसमें अपलोड हो गया। इसके बाद मोबाइल नंबर हम चेंज करना चाहते हैं तो नीचे आप जो अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल कर देंगे, आपका जो भी नया मोबाइल नंबर होगा। वेरीफाई पे क्लिक करना है। आप जैसे वेरीफाई पे क्लिक करेंगे आपके नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, आप उस ओटीपी को इसमें फिल करके वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो आपका नंबर वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको इस तरह का सिंबल बन के आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे बस नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर दें। आप फ्रेंड जैसे ही नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करें देखिए आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा। आप यहाँ पे देखिए आपका नाम आ जाएगा और यहाँ पे देखिए प्लेस में आपको अपना एक प्लेस डाल देना, आपने ग्राम का नाम यहाँ पे आप डाल देंगे आप जहाँ से इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं। इसके बाद आपको देखिए डन का बटन मिला, आप सिंपली नीचे जो है डन के बटन पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपने अभी तक जो भी डिटेल फिल की है वो सब आपके सामने आ जाएगी, आप उसको एक बार पूरा मिला लीजिएगा। देखिए यहाँ पे ऊपर आपकी जो डिटेल होगी वो सब पुरानी डिटेल यहाँ से लेकर के यहाँ तक दिखाई देगी और अगर आप जो अभी फॉर्म फिल किए हैं उसका डिटेल आप यहाँ पे देखेंगे, ये यहाँ से लेकर के नीचे तक अभी आपने जो डिटेल फिल किया है वो सब आपके सामने आ गई है। आप इसको एक बार सावधानी से मिला लेंगे। इसके बाद आप जो है अगर आपका सब क्लियर हो, सब सही है, तो आपको कंफर्म के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड, आप जैसे ही डन बटन पर क्लिक करेंगे, देखिए आपका एक रेफरेंस आईडी जनरेट हो जाएगा। अभी इस रेफरेंस आईडी से आप जो अपने स्टेटस को ट्रैक करेंगे, आपको वहाँ पे सब एक्सेप्ट हो जाने के बाद आपका voter card अपडेट कर दिया जाएगा। तो हम देखिए यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे और फ्रेंड ओके पे क्लिक करने में देखिए फिर से आप उसके होम पेज पर आ जाएंगे और यहाँ पे देखिए आपको फिर से वोटर रजिस्ट्रेशन वाली बटन पर क्लिक करना है। आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे सर्च का ऑप्शन बना है, track status of your form. आपको सिंपली यहाँ पे इस पर क्लिक कर देना है। आप इस पर जब क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे रेफरेंस आईडी फिल करने का ऑप्शन आ रहा है हमारे सामने। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है और नीचे देखेंगे यहाँ पे अप्लाइड फॉर्म का है। तो आपको सिंपली अप्लाइड फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो आपका रेफरेंस आईडी आ जाएगा और आप यहाँ पे सिंपली इसी रेफरेंस आईडी पे एक बार क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे आप ऑटोमेटिक पेस्ट हो गया। इसके बाद सेलेक्ट स्टेट में आएंगे, यहाँ से अपना आप जो है स्टेट सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद ट्रैक स्टेटस पे आप क्लिक करेंगे। आप जैसे ट्रैक स्टेटस पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं आपकी सारी डिटेल आ जाएगी। जैसे देखिए फॉर्म हमारा सबमिट हो चुका है यहाँ पे और आपकी सारी डिटेल यहाँ पे आप देख सकते हैं। फॉर्म एट आपने फिल किया है। अभी देखिए हमारा यहाँ पे सबमिटेड दिखा रहा है। इसके बाद हमारा बी एल ओ जो इसको अपॉइंट करेगा, इसके बाद हमारा फॉर्म यहाँ पे एक्सेप्ट या रिजेक्ट होगा। इसके बाद जब ये सब एक्सेप्ट हो जाने के बाद देखिए फील्ड वेरीफाइड, ये आपका जब टिक हो जाए फ्रेंड, इस तरह जैसे यहाँ पे ग्रीन टिक है, इसी तरह से अगर आपका ये वाला भी ग्रीन टिक हो जाएगा तो आपका जो सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगा। तो फ्रेंड इस तरह से आप जो अपने voter id card में अपडेट कर सकते हैं। अगर आपका इसमें कोई कन्फ्यूज़न है तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। सो फ्रेंड मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।